नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets, मिथुन राशि वालों के 10 रहस्य। आज हम आपको आपसे ही परिचय करवाएंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि, चूँकि यहाँ पर बुधदेव इनके स्वामी हैं और वायु की ताकत इन्हें बहुत बुद्धिमान बना देती है। वैसे तो मिथुन वाले के जीवन में आकस्मिक चीज़ें बहुत होती है, बहुत ज़्यादा। बुद्धिमान तो होते ही हैं, बुद्धि से ज़्यादा जो सोची ना जा सके ऐसी राशि है मिथुन राशि। यानी मिथुन वाले लोग जो होते हैं ना, बहुत बुद्धिमान होते हैं, दूसरों के मन की बातें भी पढ़ सकते हैं। यानी किसी का भी चेहरा देखकर ये बता सकते हैं उनके मन में क्या चल रहा है। बहुत ही दूर की दृष्टि होती है, यानी बहुत दूर तक ये सोच सकते हैं। बहुमुखी प्रतिभा के धनी भी होते हैं और जीवन में कोई भी काम बहुत बुद्धिमत्ता के साथ ये पूरा करते हैं। अब अगर हम जैसे कि बुधदेव इनका स्वामी है, तो इनका स्वभाव ऊपर नीचे होने वाला होता है, यानी कि कभी-कभी छोटी-छोटी बातें भी इन्हें बेचैन कर देता है। वैसे भी इनका ये कंफ्यूज होते हैं, अक्सर दो रास्ते पर जाके कंफ्यूज हो जाते हैं क्या करना चाहिए इस मामले में। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो मिथुन राशि वाले जो होते हैं, जीवन साथी के लिए हमेशा ही एक सुरक्षा कवच रहते हैं और यहाँ पर थोड़ा सा जीवन साथी के साथ इनका तनाव भी होता है, लेकिन इसके बारे में हम अंत में बताएंगे। इसके पहले समझते हैं कि मिथुन राशि वाले जो हैं इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल चीज़ें या फिर खासकर वाहन के बारे में इन्हें अच्छी खासी नॉलेज होती है, क्योंकि जीवन में सुख सुविधाएं इन्हें आकर्षित भी करती है और उनके प्रति इनके झुकाव होता है और जीवन में अमूमन ये सब कुछ अपने बलबूते प्राप्त कर ही लेते हैं। वैसे तो हम ग्रहों के ऊपर नहीं जाएंगे, ग्रह अगर हमने बताना शुरू किया फिर तो उसका अंत नहीं होगा, तो कुछ और हम बताते हैं। जैसे कि अब हम बात करते हैं इनके जीवन में, चूँकि वायु तत्व की राशि है ना मिथुन राशि, तो यहाँ पर सैटेलाइट, वायुयान जैसी चीज़ों में इनका ज्ञान अद्भुत होता है, या फिर इन क्षेत्रों में यानी आकाशीय चीज़ में अगर ये कुछ करना चाहें तो ये कर सकते हैं। ब्रह्मांड के बारे में पता करने की योग्यता भी इनमें होती है, तो इन चीज़ों में इनका मन भी लगता है। वैसे तो आपको बुद्धि वाले काम ही पसंद आते हैं, कुछ भी करने से आप बचते हैं और लापरवाही हालांकि थोड़ी होती तो है, इसके कारण आपको हानि भी उठानी पड़ती है।
वैसे खोजी दिमाग के होते हैं, हर जगह लापरवाही नहीं करते, लेकिन कभी-कभी हो जाती है, पर दिमाग हमेशा ही कुछ न कुछ ढूंढता रहता है। स्थिर रहना इनका फितरत नहीं। और ढेर सारे क्षेत्र के ज्ञान भी इनके पास होते हैं और सबसे ज़्यादा सफलता ये मीडिया, लेखक या फिर बहुत सारे भाषाओं को जानकार जो होते हैं, योजना बनाने वाले, बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं। लेकिन इनके अंदर भी एक मर्यादा होती है जो कि इन्हें कुछ आज़ादी देता है और कुछ बंधन भी देता है। मिथुन राशि वाले जो होते हैं थोड़े से शरारती भी होते हैं और हालांकि शांत रहेंगे, लेकिन कभी-कभी कुछ कॉमेडी करना भी इन्हें अच्छा लगता है और जोखिम भरे काम करना भी पसंद आता है। मजाकिया होते हैं और इनको लोगों से मिलना जुलना, उनसे संपर्क बढ़ाना अच्छा लगता है, क्योंकि ज़िंदगी में कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं और ये इनका शौक भी है। अमूमन हर क्षेत्र का ज्ञान होता है क्योंकि ये बहुत बुद्धिमान होते हैं। प्यार के मामलों में ऐसे लोगों को ये पसंद करते हैं जो इन्हें सहारा दे, चाहे मिथुन वाले लड़की हो या लड़का हो, क्योंकि इनका मन चंचल होता है, एक साथ दो चीज़ें में हाँ ना जैसी चीज़ें होने लगती है, तो ऐसे में कभी-कभी इनके लिए कुछ भटकाव भी लाता है, तो भटकाव से बचना चाहिए। और अगर आप लव लाइफ में हैं या फिर रिलेशनशिप में हैं या वैवाहिक जीवन में हैं तो रिश्तों को ईमानदारी से निभाना भी चाहिए। वैसे ये चूँकि दो मिथुन राशि वालों का दो प्रतीक चिन्ह है ना, तो ऐसे में इनका दोहरा व्यक्तित्व है, दो दिमाग के स्वामी होते हैं। ये एक साथ दो चीज़ें सोच सकते हैं, कर सकते हैं, इस मामले में बहुत टैलेंटेड होते हैं। और वैसे अगर आप मिथुन राशि वाली लड़कियों से शादी कर रहे हैं तो ये समझ कर चले कि मिथुन राशि की जो लड़कियां हैं एक नहीं बल्कि आप दो से शादी कर रहे हैं, क्योंकि इनका दिमाग निरंतर काम करता है। एक तरफ घर में काम करेंगी, दूसरी तरफ कहीं बाहर की भी सोच रख सकती हैं। यानी अगर इन्हें व्यवसाय या जॉब करने दिया जाए तो ये बहुत सफल हो जाते हैं मिथुन वाले, ये महिला हो या पुरुष हो। इन्हें रोमांच तो पसंद है ही, एक बेहतर माता-पिता भी साबित होते हैं। लेकिन एक बात हमेशा ही ध्यान रखिएगा, मिथुन राशि वालों जो होते हैं ना, वो उम्मीदों पर कभी-कभी खड़े नहीं उतर पाते, क्योंकि थोड़ा सा मन चंचल होता है या फिर दुविधा के शिकार होते हैं। ऐसे में आप हनुमान जी की आराधना कीजिएगा तो आप बहुत ज़्यादा इस दुविधा के निकलने में आपको हेल्प मिलेगी। अब हम अगर मिथुन वालों का विवाह की बात करें तो विवाह के बाद शुरुआत में तीन चार साल तक दिक्कतें होती हैं मिथुन वालों की और लगता है कि शादी जैसे टूट जाएगी, पर थोड़े समय के बाद ही ठीक हो जाता है। और अगर हम मिथुन राशि की लड़कियों की बात करें तो ससुराल पक्ष से समस्या तो होती है मिथुन राशि की महिलाओं का, और पति के भाई और उनकी पत्नी से तालमेल बिठाने में यहाँ पर समस्या आती है।
अगर इनकी सास की बात करें तो मिथुन राशि की आप लड़की हैं तो आपको अच्छी सास मिलती है। तालमेल आपका आपकी सास के साथ बहुत अच्छा होता है। इस मामले में आप लकी होते हैं क्योंकि आपका व्यवहार, बाकी चीज़ें भी आपकी अच्छी होती है और आप खुश किस्मत हैं कि आप सास के मामलों में लकी हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें।